हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABP live app.
JP यानी bjp अध्यक्ष JP Nadda. Amit Shah के बाद JP Nadda ही bjp को विधानसभा चुनावों में ताबड़तोड़ विजय दिला रहे हैं। अब वो बिहार चुनाव हो या फिर हैदराबाद की चार मीनार पर कमल का खिलना। और अब नड्डा पश्चिम बंगाल में, या यूं कहें कि विजय नड्डा पश्चिम बंगाल में bjp के लिए विजय द्वार खोलने के मिशन पर जा रहे हैं।
हम सब लोग मिलकर इस चुनाव को पूरी ताकत से लड़ेंगे, पूरी शिद्दत के साथ लड़ेंगे। हर जगह, हर कंस्टिट्यूएंसी में, हर वार्ड में कमल खिले और कमल को ताकत मिले, यही मैं कहने आया हूं। पार्टी को और भ्रष्टाचार को समाप्त करने के लिए, पार्टी के विकासवाद के नारे के लिए जहां भी जाना पड़ेगा हम जाने के लिए तैयार हैं और विकास को ले जाने के लिए तैयार हैं।
ये तस्वीर तब की है जब bjp के अध्यक्ष JP Nadda पिछले महीने हैदराबाद में नगर निगम चुनाव का प्रचार कर रहे थे। नड्डा की ही कुशल रणनीति का कमाल रहा, bjp ने चार मीनार के शहर पर भगवा लहरा दिया। हैदराबाद की जीत को सियासी अस्त्र बनाकर bjp अध्यक्ष JP Nadda अब बंगाल के सियासी रण में उतर रहे हैं।
अब ममता जी को बोलो कि आयुष्मान भारत देंगे, ममता जी बोलती होबे ना, होबे ना, होबे ना, की होबे ना।
बुधवार और गुरुवार को bjp अध्यक्ष बंगाल के दौरे पर रहेंगे और इस दौरान bjp कार्यकर्ताओं को विजय का मंत्र देंगे।
हाँ, नड्डा जी के प्रोग्राम में फेरबदल हो रहा है। 8-9 था, अब 9-10 को होगा। पहले ही जैसा कार्यक्रम था वैसे के वैसे कार्यक्रम है। 9 तारीख को यहाँ पर कार्यालय का उद्घाटन है, यहीं से 9 जिलों के कार्यालय का उद्घाटन है।
JP Nadda प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री Amit Shah की चुनावी धार को धारदार बनाकर जमीन पर उतारने में माहिर माने जाते हैं और बंगाल के चुनाव में bjp का एकमात्र दुश्मन कोई है तो वो है Mamata Banerjee. bjp अध्यक्ष JP Nadda ने ममता के सियासी चक्रव्यूह को भेदने के लिए सबसे पहले उनके घर को ही टारगेट किया है। 9 दिसंबर को नड्डा भवानीपुर विधानसभा और 10 दिसंबर को डायमंड हार्बर का दौरा करेंगे।
भवानीपुर ही वो सीट है जहां से मुख्यमंत्री Mamata Banerjee विधायक है। JP Nadda यहां bjp के आर नौ अन्याय कैंपेन का हिस्सा बनेंगे। साथ ही साथ वहां bjp के कार्यकर्ताओं से JP Nadda बातचीत करेंगे। अगले दिन नड्डा जिस डायमंड हार्बर का दौरा करेंगे वहां से Mamata Banerjee के भतीजे abhishek banerjee सांसद है। यहां JP Nadda मछुआरों के प्रतिनिधियों से बातचीत करने वाले हैं।
डायमंड हार्बर दक्षिण 24 परगना जिले में पड़ता है। डायमंड हार्बर विधानसभा सीट पर tmc का ही कब्जा है, जबकि भवानीपुर कोलकाता का ही हिस्सा है। ममता दो बार इस सीट से जीत चुकी हैं। पिछली बार यानी 2016 में ममता के खिलाफ bjp का उम्मीदवार तीसरे नंबर पर रहा था। bjp जोर लगा रही है ताकि चुनाव में ममता को घर में ही घेर लिया जाए।
ये वो लोग करते हैं जो जान जाते हैं, पूरे 4 साल आपका दमन करते हैं और चुनाव के 5वें साल में लुभावने नारे देते हैं। ये है tmc. और bjp वो है जो कहती है वो करके देती है, उसको पूरा करती है।
कोलकाता का मशहूर कालीघाट मंदिर इसी भवानीपुर से सटा हुआ है, जहां जीत का आशीर्वाद लेने नेता जाया करते हैं।
एयरपोर्ट पे आएंगे, हम लोग वहाँ कार्यकर्ता के साथ संगठनिक बैठक भी करेंगे। भवानीपुर में आरना जो कार्यक्रम है जनसंपर्क अभियान, उसमें जाएंगे। कालीघाट में पूजा देने के लिए जाएंगे। दूसरा दिन डायमंड हार्बर जाएंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस होगा डायमंड हार्बर में। बाद बाकी जो है पार्टी का संगठनिक कार्यक्रम है।
JP Nadda के इस 2 दिनों के दौरे को सफल बनाने के लिए bjp ने अपने तेज तर्रार प्रवक्ता संबित पात्रा को जिम्मेदारी दी है।
फिजिकली असॉल्ट हो रहा है वहाँ कोई विपक्ष की कोई राजनीतिक दल अपने परफॉर्म नहीं कर पा रहे, अपने पॉलिटिकल एजेंडा जो है, आपका पॉलिटिकल परफॉर्मेंस जो है उधर नहीं कर पा रहे। तो इसी का कारण नड्डा जी वो पश्चिम बंगाल का तो मेन इशू है the restoration of democracy. तो माने डेमोक्रेसी का जो मिनिमम नॉर्म्स है, राइट टू डिसाइड, ये ना तो ये सरकार विश्वास करता है, उसका मैनिफेस्टेशन का जो 3-4 जगह मुख्यतः बंगाल में एकदम पेटेंट है, उसमें एक है डायमंड हार्बर, इसीलिए उसका ऊपर फोकस है।
बेहद सौम्य और सधे अंदाज में अपनी बात कह देने वाले JP Nadda इसी साल की शुरुआत में पार्टी के अध्यक्ष बने। अध्यक्ष बनने के बाद ही उनके सामने दिल्ली चुनाव की चुनौती थी। दिल्ली में bjp जीती तो नहीं, लेकिन पार्टी ने प्रदर्शन पिछले चुनाव की तुलना में बेहतर किया और साल के अंत में जिस बिहार चुनाव के हारने की चर्चा होने लगी थी, वो चुनाव जीतकर JP Nadda ने देश को अपनी रणनीति का लोहा मनवा दिया। तब प्रधानमंत्री मोदी ने भी मंच से नड्डा की तारीफ की थी।
ये चुनावी नतीजे भारतीय जनता पार्टी के हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीमान JP Nadda जी की कुशलता और प्रभावी रणनीति का भी परिणाम है। नड्डा जी को जितनी बधाई दें
और अभी पिछले दिनों ही हैदराबाद नगर निगम के चुनाव में bjp ने विजय का झंडा लहराया है। हैदराबाद में bjp पिछली बार जहां 4 सीटों पर जीती थी, उस हैदराबाद नगर निगम में bjp अब 48 सीटों के साथ दूसरे नंबर की पार्टी बन गई। अगले साल अप्रैल मई महीने में 5 राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने हैं। पश्चिम बंगाल, असम, तमिलनाडु, केरल और पुदुचेरी में ये चुनाव हैं। 5 राज्यों में से सिर्फ असम में अभी bjp सत्ता में है। JP Nadda के सामने असम में bjp की सत्ता बचाए रखने की चुनौती तो है ही, बंगाल में विजय हासिल करके मोदी और Amit Shah के सपनों को पूरा करने का लक्ष्य है।
ऐसा नहीं है कि JP Nadda सिर्फ विधानसभा चुनाव का लक्ष्य लेकर चल रहे हैं, 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर भी उन्होंने अपनी तैयारी शुरू कर रखी है। JP Nadda 120 दिन के देशव्यापी प्रवास पर निकल चुके हैं। इससे पहले उन्होंने इसकी शुरुआत की है उत्तराखंड से और महीने के अंत में JP Nadda यूपी के प्रवास पर रहेंगे।
कल के JP Nadda के दौरे से पहले Mamata Banerjee ने bjp पर बड़ा प्रहार किया है। Mamata Banerjee ने कहा है कि बंगाल को गुजरात नहीं बनने देंगे।
जो भी हो, बंगाल में जो रहता है वो बंगाल का आदमी है, हम बंगाल का आदमी बोलते हैं। अगर बंगाल से सबको हटा देंगे और वो खाली उसको गुजरात में, बंगाल को गुजरात बनाने चाहेंगे तो हम नहीं देंगे, हम नहीं देंगे, हम नहीं देंगे। हम गुजरात को इज्जत करते हैं, गांधी जी के लिए हमारा सम्मान सबसे ज्यादा है और गांधी जी को बंगाल के लिए सम्मान सबसे ज्यादा है। लेकिन ये लोग क्या चाहते हैं, दिल्ली में जैसा गुंडा गद्दारी चलते हैं, यूपी में गुंडा गद्दारी चलते हैं, वैसा गुंडा गद्दारी इधर में भी चले, इधर में नहीं चलेगा।